खमागणी friends, welcome back to Swad aur Sehat। तो आज स्वाद और सेहत में बनाएँगे बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा matar paneer. तो आइए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं, तीन मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, तीन हरी मिर्च हैं, आठ दस कली लहसुन है और एक इंच टुकड़ा मैंने अदरक का लिया था जिसको थोड़े छोटे पीसेस में मैंने कट कर लिया है अदरक को। प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को हमें रफली चॉप कर लेना है। अब मैं एक कढ़ाई के अंदर ले रही हूँ डेढ़ चम्मच देसी घी। आप घी की जगह तेल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी का जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। तो घी को हमें अच्छे से मेल्ट करना है, गर्म होने देना है घी को। तो यहाँ देखिए घी गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ प्याज, लहसुन और अदरक। अब इन तीनों ही चीज़ों को हमें थोड़ा सा बिल्कुल हल्का सा भून लेना है ताकि इनका कच्चापन दूर हो जाए। तो प्याज हमारा हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट होने लगे, तब तक हमें इसको भूनना है। लगभग पंद्रह बीस सेकेंड के लिए समझ लीजिए, इतना सा ही हमें इसको भूनना है। और यहाँ देखिए प्याज थोड़ा सा भुन गया है, हल्का सा सॉफ्ट पड़ा है। तो अब इसके अंदर हम हरी मिर्च और टमाटर भी ऐड कर देंगे। टमाटर डालने के साथ ही हम इसके अंदर ऐड कर देंगे नमक भी। तो टेस्ट के हिसाब से आप इसके अंदर नमक ऐड कर दें। तो नमक डालने की वजह से हमारा जो टमाटर है वो फटाफट पक जाएगा। थोड़ा सा लगभग दो तीन चम्मच के आसपास इसके अंदर हम पानी भी ऐड कर देंगे। बस इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी डालेंगे ताकि जो हमारी ये प्याज टमाटर है ये फटाफट हमारी अच्छे से पक जाएँ। अब इसको ढक्कन लगा करके लगभग दो से तीन मिनट के लिए हमें मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेना है। तो दो तीन मिनट के बाद में देखिए प्याज और हरी मिर्च एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, टमाटर बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। तो यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और ये जो मसाले हैं इनको हमें थोड़ा सा ठंडा करना है। ठंडा होने पर इनको एक ग्राइंडर जार के अंदर डाल करके इसका हमें पेस्ट तैयार करना है। तो यहाँ देखिए इसकी इस तरीके से हमें प्योरी तैयार कर लेनी है। अब उसी कढ़ाई में हम चार पाँच चम्मच तेल ले लेंगे। तेल को गर्म होने देंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो इसके अंदर एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर एक चम्मच ऑर्डिनरी लाल मिर्च पाउडर लिया है। साथ ही आधा चम्मच मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी लिया है। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से इसका जो कलर है हमारी ग्रेवी का वो बहुत बढ़िया आएगा। तो अगर आपके पास है तो आप डालें, वरना आप स्किप कर सकते हैं। लाल मिर्च को तेल के अंदर हमें डाल देना है और लाल मिर्च डालते ही इसके साथ ही हमें ये जो प्योरी हमने तैयार करके रखी थी वो डाल देंगे। तो लाल मिर्च हमने पहले इसलिए डाली थी ताकि इसका जो भुना हुआ टेस्ट आएगा करी के अंदर वो बहुत ही बढ़िया आएगा। लेकिन ध्यान रखें गैस की फ्लेम जब आप लाल मिर्च डाल रहे हैं तो एकदम कम कर लें ताकि लाल मिर्च जले नहीं और लाल मिर्च डालने के जस्ट बाद ही आप प्योरी ऐड कर दें इसके अंदर। लाल मिर्च और ये जो प्योरी हमने तैयार की है इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अब इसमें बाकी के मसाले ऐड करेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच इसके अंदर हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी और धनिया को मिक्स कर लेंगे। और अब इसको ढक्कन लगा करके हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे, ताकि जो मसाले हमने बाद में ऐड किए हैं और प्योरे है वो बिल्कुल अच्छे से भुन जाएँ। तो यहाँ देखिए मसाले बिल्कुल अच्छे से भुन चुके हैं, तेल सेपरेट हो चुका है मसालों से। तो एक बार फिर से चम्मच से इसको चला लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप ताज़ा मटर। तो मटर यहाँ पर मैंने फ्रेश लिए हैं, फ्रोज़न मटर नहीं लिए हैं। तो क्योंकि मैंने यहाँ पर फ्रेश मटर लिए हैं तो इनको हमें थोड़ी सी देर के लिए पकाना पड़ेगा। अगर आप फ्रोज़न मटर ले रहे हैं तो आपको पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी कुकड होते हैं। तो यहाँ पर इसको दो से तीन मिनट के लिए हम मटर को पकाएंगे ताकि मटर हमारी सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें थोड़ा सा मैं पानी भी डाल रही हूँ ग्रेवी बनाने के लिए। तो लगभग एक कप मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। अगर आपको थिक ग्रेवी चाहिए तो आप एक कप के आसपास पानी डालें, थिन ग्रेवी चाहिए तो आप पानी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर लें। तो अब ये जो मटर हैं इनको हमें ढक्कन लगा करके दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेना है ताकि मटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो यहाँ देखिए मटर हमारे बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। हाथ से एक मटर को फोड़ कर देखेंगे, मटर एकदम हमारा सॉफ्ट हो गया है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला, साथ ही 200 ग्राम पनीर के क्यूब्स काट करके इसके अंदर डाल देंगे। पनीर को ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे। तो बस अब इसको ढक्कन लगा करके लगभग एक मिनट के लिए हम और पका लेंगे। और ये लीजिए तैयार है हमारा गर्मा गर्म matar paneer. लास्ट में इसके अंदर जो कमी रह गई है वो भी पूरी कर लेते हैं। तो बस इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ खूब सारा हरा धनिया। अगर आप कसूरी मेथी डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन अभी हरा धनिया बहुत फ्रेश और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आ रहा है बाज़ार में, तो आप हरा धनिया इसके अंदर डालें।
तो बस हरे धनिए को मिक्स करने के बाद में गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और गर्मा गर्म matar paneer को निकाल लेंगे सर्विंग बाउल के अंदर। और बस ये जो गर्मा गर्म matar paneer है, इसको आप सर्व कीजिए गर्मा गर्म पूड़ी, पराठों या चपाती के साथ में। तो ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लजीज matar paneer बनकर के तैयार होता है। तो ये थी फ्रेंड्स आज की रेसिपी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे। तब तक के लिए bye, stay connected, happy cooking.